नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना मनोज अग्नि, अपना चैनल Jiguruji. अभी हाल ही में आज टुडे जो है नोटिफिकेशन निकल चुकी है नेवी के एग्ज़ाम की। जो युवा, जो भारतीय भारतीय नौसेना में जाने की इच्छा इच्छा रखते हैं, उनके लिए बहुत सुनहरा अवसर है। सबको पता है साल भर में दो एग्ज़ाम नेवी जो है, भारतीय नेवी जो है, भारतीय नौसेना जो है अपना एग्ज़ाम जो लेती है बच्चों के लिए। इस बार जो नेवी में लगभग तेरह सौ पैंसठ पोस्टें जो इसमें निकाली गई हैं और उसमें जो है दो सौ तिहत्तर पोस्टें जो है फीमेल के लिए निकाली गई हैं। ये exam SSR for the exam two 2023 के लिए है और इस नेवल एग्ज़ाम में क्या क्या इंपॉर्टेंट रहेगा पूरी जानकारी देंगे। इसको ये जो फॉर्मेट जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसके बाद इसमें क्यू आर कोड है, उस क्यू आर कोड पे जाकर आप सीधा वहाँ से एग्ज़ाम ऑनलाइन भर सकते हैं। उस एग्ज़ाम को भरने के लिए कोई बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन अपने फ़ोन से, अपने टैब से भी उसको भर सकते हैं। उसकी नॉर्मल फ़ीस जो है वो पाँच पाँच सौ पचास रुपये रहेगी, उसके बारे में बताएँगे। सारी शॉर्ट जल्दी से जल्दी सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। जो लोग भारतीय नौसेना में इच्छा रखते हैं, इसमें जो है आपका जो इच्छा रखेंगे उसकी क्वालिफिकेशन से लेकर हर वहाँ पे हम बात करेंगे। तो आइए तो फिर इसमें चलते हैं। देखो, हर काम देश के नाम, नेवी का ये लोगो है, हर काम देश के नाम। चलो आगे चलते हैं। Indian Navy invites applications for the unmarried male and female candidate for Agniveer SSR 2023 second batch, called the second batch. अब इस पे चलते हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशंस की बात करें, online application form unmarried, unmarried और अनमैरिड मेल और फीमेल के लिए है। और यहाँ पे हम बात करें टोटल वैकेंसी जो है वो आपकी तेरह सौ पैंसठ है और फी, फीमेल के लिए भी वहाँ पे दो सौ तिहत्तर है। बड़ी खुशी की बात है, लड़कियाँ भी अब इसमें बहुत अच्छे से भर सकती हैं। पिछले साल जो है, पिछले वर्ष जो है नेवी ने इसको अनाउंस किया था और पहला बैच जो है AGNIVEER का वो जा भी चुका है और उसमें लोगों ने पार्टिसिपेट कर लिया है। इसकी जो ट्रेनिंग है लगभग, इसका एग्जाम जो है वो आपका मई उनतीस को निकलेगा और 15 जून तक ये ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएँगे। इसकी भी सारी जानकारी इसमें है और एग्जाम भरने के बाद इसमें जो पेपर वन है, पेपर टू है, सारी जानकारी इसके बारे में बात करेंगे। हम देखें education qualification ten plus two examination will be math and physics at the at least one these subject, chemistry, bio, computer science from those board school. कम से कम एक subject, one of these subject, या तो मैथ हो, physics and math and physics चाहिए उसमें, और केमिस्ट्री, बायो या कंप्यूटर साइंस इसमें चाहिए। ये इसकी एलिजिबिलिटी है। अगर आपके पास ये है, you are eligible for the naval exam. आगे चलते हैं, एज फैक्टर जो है एक नवंबर से लेकर 30 अप्रैल 2006 तक, यानी एक नवंबर 2002 के से लेकर 30 अप्रैल 2006 के बीच अगर आपकी एज है तो आप इस एग्जाम को भर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस की बात करें, ओनली अनमैरिड ही इसे भर सकते हैं, जो मैरिड हैं वो इसे नहीं भर सकते हैं। आगे बात करें टर्म्स एंड कंडीशन की, ड्यूरेशन ऑफ सर्विसेज, AGNIVEER की सारी जानकारी है, मैं शॉर्टकट में आपको देता हूं। तो यहाँ पे ड्यूरेशन लिखा है AGNIVEER का, जो योजना भारत ने, जो भारतीय सेना ने, जो भारतीय सरकार ने ये निकाली है उसके बारे में सारी जानकारी दी है इसमें कि AGNIVEER जो है वो चार साल के लिए होंगे, AGNIVEER इसमें रेगुलर नहीं होंगे, अग्निवीरों को पेंशन नहीं होगी, उसमें जो थर्टी परसेंट जो है बाद में सिलेक्शन प्रोसेस में रेगुलर किए जाएँगे, वो सार, सारी जानकारी यहाँ पे है।
लीव की बात करें, सिर्फ एक महीने की छुट्टी यहाँ पे रहेगी। पे अलाउंसेज जो है उसके बारे में बात की है, वो आपको मिलेंगे अगर आप रिस्क पे जाते हैं। सेवानिधि की बात करें, आपको यहाँ पे इक्कीस हज़ार, तेईस हज़ार सौ, तीसरे साल में जो है अट्ठाईस हज़ार, ऐसा पूरा यहाँ पे इसका फॉर्मेट दे रखा है जो आपको ऑलरेडी पता है। उसके बाद अगर बात करें, there shall be no entitlement for gratuity and the pensionary benefit, जिसकी हम बात कर रहे थे, कोई भी आपको पेंशन यहाँ पे नहीं मिलेगी। AGNIVEER लाइफ इंश्योरेंस की बात करें, 48 लाख का इंश्योरेंस जो है नेवी यहाँ पे प्रोवाइड करवाती है। अगर डेथ कंपनसेशन की बात करें, in case of the death of the candidate during the services of AGNIVEER in navy की अगर बात करें तो वहाँ पे ये 44 लाख का वहाँ पे इंश्योरेंस देती है। डिसेबिलिटी फंड जो है यहाँ पे दिया जाता है, वो भी 44 लाख से लेके 25 लाख से लेके 15 लाख के बीच ये दिया जाता है। आगे हम बात करें enrolment on the sailor regular cadet की बात करें, जिसकी हम बात करें 25% of each specific batch AGNIVEER will be continued their services, यानी कि वो रेगुलर वहाँ पे हो जाएंगे। नेवल पेंशन की बात करें, उनके लिए पेंशन है, लेकिन जो AGNIVEER होंगे उनके लिए पेंशन नहीं है। अगर उसके release of our on request, AGNIVEER will not be permitted to get the release at on request prior the completion of the engagement period. However, in most exceptional cases personnel enrolment under the scheme may be released. अगर वहां पे अगर कुछ लगेगा आपको तभी वो आपको रिलीज करेंगे। एक्स सर्विसमैन का यहाँ पे will not be eligible, ex serviceman इसमें नहीं है। मेडिकल सीएसडी फैसिलिटी जो है वो यहाँ पर will be entitled the medical facility services as well as CDS privilege उसके लिए उतने समय तक वहाँ पे रहेगी। For the duration their engagement period, जब तक वो हैं उनके लिए जो मेडिकल फैसिलिटी है और दूसरी फैसिलिटी वहाँ पे रहेंगी। सिलेक्शन की बात करें, सिलेक्शन प्रोसेस में two 2023 batch will be include the two stages short listing, computer based online examination पहला होगा, फिर सेकंड एग्जाम जो होगा वो पीएफटी फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा और साथ में एग्जामिनेशन भी होगा। दो एग्जाम यहाँ पे होंगे, स्टेज 1 और स्टेज 2। तो शॉर्ट लिस्ट जो पहले में शॉर्ट लिस्ट होंगे वो एग्जाम 2 के लिए वहां पे एलिजिबल होंगे। आगे हम बात करें तो यहाँ पे जो पहला जो है आपको फेज जो है वो पास करना पड़ेगा, यानी पहले जो मेरिट बनेगी उसमें आना पड़ेगा, उसके बाद सेकंड पेपर आपके लिए एलिजिबल होगा। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, 100 क्वेश्चन वहां पे होंगे और इन 100 क्वेश्चन में 100 क्वेश्चन के बाद जो है यहाँ पे जो the question paper will comprise of 4 section that English, science, math and general awareness, ये सारे होंगे वहां पे। और the standard of the question paper will be that 10 and plus 2 syllabus sample papers for the examination available on the Join Indian Army, Join Indian, Join Indian Navy की अगर बात करें तो वहां पे ये वेबसाइट पे ये सारे के पिछले पेपर दिए गए हैं। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन 1 घंटा रहेगी। और वहीं अगर बात करें the candidate required to pass all the sections, हर सेक्शन आपको पास करना पड़ेगा, यही नेवी का ये कंडीशन है यहाँ पे। आगे बात करें तो penalty for the wrong answer के लिए अगर आपने रॉन्ग आंसर दिया तो पेनल्टी रहेगी 0.25, यहीं पे पेनल्टी यहाँ पे है। सेंटर ऑफ एलोकेशन की बात करें वो अपनी मर्जी से देंगे, जहाँ भी इनको सूटेबल करेगा वो आपको मिल जाएगा। फीस की बात करें, ऑनलाइन फीस चार्जेज है यहाँ पे 550, इंक्लूडिंग की बात करें तो वहाँ पे प्लस 18% जीएसटी भी वहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा। फ़ी अगर एक बार दे दी तो दोबारा आपको नहीं मिलेगी। आपने अच्छे ढंग से इसको एग्जाम को वहाँ पे फिलअप करना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अगर आपकी फ़ीस वहाँ पे नहीं जाती है तो आपको कॉल लेटर नहीं आएगा। अगर in either case you are not eligible and if you are paid the fee, the fee will be back one in seven days, तो सात दिन में आपकी फ़ीस जो है वो वापस आ जाएगी। स्टेज टू, अगर मान लो आपने स्टेज वन का एग्जाम क्वालिफाई कर लिया तो स्टेज टू के लिए आप जाएंगे। स्टेज टू में जो है वो candidate shortlist I N E T यानी कि examination computer based online examination will be issued call letter stage two examination P F T requirement medical examination सारी चीज़ें यहाँ पे होंगी। और इसके बाद जो है यहाँ पे जो स्टेज टू का वो है रिजल्ट निकाला जाएगा वो इंडियन नेवी की जो वेबसाइट है उस पर निकाल दिया जाएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो मेल के लिए छः मिनट तीस सेकंड में आपको ये जो है सोलह सौ मीटर जो है वो क्लियर करना है और लड़कियों के लिए जो है वो आठ मिनट का टाइम रहेगा। और वहीं लड़कों के लिए बीस उठक बैठक हैं और लड़कियों के लिए पंद्रह हैं। पुशअप लड़कों के लिए बारह हैं, लड़कियों के लिए बिल्कुल नहीं है। वहाँ पे बैंड नी सिटअप जो है लड़कियों लड़कों के लिए नहीं है लेकिन लड़कियों के लिए है। तो बात करें advisory proficiency sports and swimming, इसके लिए जो है सर्कुलर सर्कुलर एक्टिविटीज़ के लिए डिजायरेबल रहेगा, यानी उनको वहाँ पे मौका मिलेगा, यानी उसके भी नंबर्स वहाँ पे मिल सकते हैं। रिक्वायरमेंट ऑफ मेडिकल एग्जामिनेशन वो आपका फिट होना चाहिए, आप मेडिकली बिल्कुल फिट होना चाहिए। अगर वहाँ पे आपको मेडिकल चैलेंज मिलता है तो आपको 21 डेज दिए जाते हैं अपने मेडिकल को फिटनेस सर्टिफिकेट लाने के लिए। जहाँ भी नेवल नेवल आर्मी जो है वो आपको इंडियन नेवल जो बताएगा वहाँ पे आप इसका फिजिकल फिटनेस टेस्ट करवा सकते हैं। मैट मेरिट लिस्ट की बात करें तो इसमें जो स्टेज टू को अगर वन आप क्लियर करते हैं तो टू आएगा, टू आने के बाद जो टोटल आपका सम ऑफ मार्क्स जो बनेगा उसका कट ऑफ इशू होगा, कॉल लेटर रिक्वायरमेंट वो I N S Chilka से होगा, जो आपका लगभग जो है अक्टूबर तेईस तक हो जाएगा। आगे हम बात करें क्योंकि अक्टूबर तेईस में हो जाएगा तो लगभग नवंबर में इस बैच की ट्रेनिंग वहाँ पे शुरू हो जाएगी। आगे बात करें final requirement medical, final requirement from the medical examination all the selected candidate will be conducted at I N S Chilka. वहीं जी बात करते हैं मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो आपका मेडिकल स्टैंडर्ड बिल्कुल फिट फाइन होना चाहिए। डॉक्टर्स जो हैं उसमें फिटनेस आपको सर्टिफिकेट देंगे। प्रेगनेंसी नहीं होनी चाहिए लड़कियों के लिए। टैटूज जो है, हाइट जो है, मिनिमम हाइट जो है लड़कों के लिए मैं बात करूं तो एक सौ सतवंजा यानी 157 सेंटीमीटर और लड़कियों के लिए यहाँ पे 152 सेंटीमीटर है। टैटू आपका सीधे हाथ पे यानी आपके इनर फेस पे हो सकता है लेकिन आउटर फेस पे टैटू नहीं चलेगा। अगर आपकी शीट पे कहीं और टैटू है तो you are not eligible for the Indian army, Indian navy.
आगे बात करें the candidate must be good physical and mental health होनी चाहिए। Candidate are advised to get their ears clean, आपके ये कान नाक सारे साफ होने चाहिए। आपकी नज़र जो है सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। ट्रेनिंग पीरियड की बात करें नवंबर तेईस में चिल्का में आपकी ट्रेनिंग ये शुरू हो जाएगी। और AGNIVEER are liable to be discharge and unsuitable due to unsatisfactory performance at any time during the training. अगर आप अनसेक्स वहाँ पे अगर वो अनसेटिस्फाइड हैं आपके ट्रेनर तो आप वहाँ पे आउट किए जा सकते हैं, ये आप ध्यान रखें। The application will be general application loaded होगी, वहाँ पे आप AGNIVEER, AGNIVEER नेवी पे वहाँ पे जाइए, सी डैक डॉट इन पे जाइए तो वहाँ से इसको भर सकते हैं। और इसमें जो during the 2023 will be schedule online examination indicator जो है वो लगभग आपका जुलाई 2023 में ये एग्जाम आपका हो जाएगा, यानी जुलाई में आपका नेवल का एग्जाम जो वो होने वाला है। कॉल अप लेटर्स की बात करें, एडमिट कार्ड फॉर द, ये आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस only electronic mode of communication will be used while conducting the candidates and no documents would be sent by the post at any stage. और इन डॉक्यूमेंट्स से अपलोडेड ये candidates and the filling the applications, original certificates, original certificate ही लेना, वो सारे सर्टिफिकेट आप लेके फिर इसको आप वहाँ पे इस एग्जाम को भर सकते हैं। Candidate declaring the incorrect domicile, अगर ऐसा पाया गया डोमोसाइल और उसमें तो अगर आप इनकोरेक्शन पाएगी तो आपको ये नेवी वाले बाहर निकाल देंगे। Result of computer based online examination after 30 days shortlist will be stage 2 and written exam and the requirement medical examination. Center allocation PFT ये इंडियन नेवी ही बताएगा आपको कहाँ पे करना है, बाकी सारी जानकारी है। If you are qualified the exam तो नेक्स्ट जो है वो सारी की सारी यहाँ पे जो आपको रिक्वायरमेंट्स है वो यहाँ पे दी गई हैं। आगे चलते हैं, that is important. अगर विदाउट ये how to apply, now we are, we are discussing about the how to apply, how to apply and that is, uh, we, uh, you are going on the, you will, you will be going on the agniveernavy dot cdac dot in website 29 May 2023 to 15 June 2023 के बीच आप ऑनलाइन जाएंगे। The procedure is available on CDAC portal, that is AGNIVEER Navy. वहाँ एप्लीकेशन फॉर्म आप भरेंगे। Any uploads corrections carried out by the candidates before the last date of submission आप उससे पहले कर सकते हैं। Correction, no further corrections and update feasible after the date of submission of application, incorrect declaration of the information by the candidates. अगर ऐसा होता है कि आप गलत भर जाते हैं तो वो वापस फिर नहीं होगा, तो आप ध्यान से फॉर्म को भरें और इनकरेक्शन वहां पे ना करें। फोटोग्राफ की बात करें, बहुत अच्छे से करना आपने, वो आपका फोटो, अ, उसमें किसी प्रकार की कोई त्रुटि नहीं होनी चाहिए, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। ये फोटो जो है आपका बिल्कुल 10 केबी से लेके 15 केबी तक के बीच का होना चाहिए। वहाँ के प्रॉपर फोटो इन फोटोशॉप्स को पता होता है, आप एक अच्छे स्टूडियो में जाइए, वहाँ पे एक अच्छा फोटो खिंचवाइए, जैसी रिक्वायरमेंट यहाँ पे लिखी है वैसे फोटो बना के आप वहाँ पे पेस्ट करिए।
Important information, mobile phone और communication devices not to be allowed in the paper, ये सबको पता है। Candidates are strongly advised to apply the online will be time out waiting for the last date submission of online application. No candidate should mis-, uh, misbehave in any manner or the create the disorder seen in examination premises. This will be entire disqualification while filling the online application form. Candidates should carefully decided about his choice for the location of examination. उसकी मर्जी रहेगी। ये सारी चीज़ें जो हैं आपको एग्जाम देने से पहले आप इसको फिर इस नोटिफिकेशन को पढ़ें, अच्छे से देखें। ये पूरे का पूरा जो है आपके सामने है। Last day for online application 15 June 2023। COVID nineteen instruction यहाँ पे है वो अभी भी चल रही है, क्योंकि अभी भी जो टोटल जो है कोविड से क्लियरेंस नहीं हुई है। वार्निंग की बात करें तो beware for the agents, आप दलालों से बचें, ये इन्होंने भी अपने दिया है। Discriminatory terms and the condition will be advertisement or the guidelines only are the subject to change without notice. Further order issued by the government as amended from the time to time will apply for the selected candidates. इसके लिए भी हो सकते हैं। यहाँ पे अगर बात करें, ये मैं बिल्कुल यहाँ पे इसको बड़ा कर रहा हूँ थोड़ा स्क्रीन को, आप ये जब ये आप वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो पे जाके आप सीधा इसको स्कैन करें। जैसे आप इसको स्कैन करेंगे यहाँ से भी आप सीधा एग्जाम भर सकते हैं। यानी कि आप इसको स्कैन करें, जैसे आप इसको स्कैन करेंगे तो यहीं से आपका एग्जाम फिलअप शुरू हो जाएगा। दोस्तों ये सारी जानकारी हमने आपको नेवी के एग्जाम को लेकर दी, जो आपका एग्जाम मई उनतीस से लेकर पंद्रह जून के बीच भरा जाएगा और आपका जुलाई में एग्जाम होगा। आपको इसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं और इसी एग्जाम की तैयारी जो है हम आपको ऑनलाइन करवाने जा रहे हैं। Basic mathematics, basic science, basic reasoning, basic general awareness, ये सारी सारी चीज़ें हम आपको ऑनलाइन करवा रहे हैं और इसकी ज़्यादातर क्लासेस जो हैं फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर रहेंगी। आपका जो अपना चैनल है Jiguruji, आप उस पर जाइए और अभी कुछ समय के अंदर जो है वहाँ पे क्लासेस शुरू हो जाएंगी। तो जय हिंद दोस्तों, इसी के साथ आपका धन्यवाद हमारे चैनल को देखने के लिए, और आप सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों को दे पाएँ। नमस्कार।